Welcome to my channel Harji creations. इस वीडियो में मैं आपको ये बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बताने जा रही हूँ, जिसे आप किसी भी jacket पे डाल सकते हो, बेबी frock पे डाल सकते हो, shawl पे डाल सकते हो, scarves पे डाल सकते हो। ये टोटल 18 स्टिच प्लस 1 एच स्टिच का डिज़ाइन है और ये टोटल 12 रोज़ का डिज़ाइन है। यहाँ तक इसकी 12 12 रोज़ में ये बनता है टोटल। इसे हम Parasol stich कहते हैं। ये एक लेस स्टिच का पैटर्न है। तो शुरू करते हैं इसको बनाने के लिए। इसको बनाने के लिए मैंने अपनी सिलाई पे टोटल 19 फंदे लिए हैं, 19 स्टिचेस लिए हैं, 18 स्टिच और प्लस 1 एच स्टिच। शुरू करते हैं इसकी फर्स्ट रो को। फर्स्ट रो में हम पहला फंदा ऐसे सीधा बुनेंगे, फिर यहाँ पे हम जाली डालेंगे, धागा घुमाया और एक फंदा सीधा बुन लिया। यहाँ पे जाली डल गई। अब इसके बाद धागा आगे किया और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन फंदे उल्टे। फिर धागा पीछे करेंगे और एक फंदा सीधा। ऐसा हमें चार बार करना है, यही रिपीट करना है चार बार। तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, धागा पीछे किया और ये फंदा सीधा बुन लिया। फिर से धागा आगे किया, एक, दो, तीन, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा। ये हमारा तीन बार हुआ। फिर धागा आगे करेंगे, फिर तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन। फिर धागा पीछे किया और एक फंदा सीधा। फिर यहाँ पे धागा घुमाएंगे, जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा बुन लेंगे। अब इसके आगे से वही पैटर्न रिपीट होता जाएगा। क्या किया था हमने यहाँ पे, पहला फंदा सीधा बुन लिया था, फिर धागा आगे करके जाली डाली और एक फंदा सीधा बुना। फिर उसके बाद तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। इसे हमने चार बार रिपीट किया, तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा। इस पैटर्न को चार बार रिपीट किया और लास्ट में हमारे पास एक फंदा बचा था, तो यहाँ पे हमने जाली डाल के एक फंदा सीधा बुन लिया। नेक्स्ट है इसकी सेकंड रो। सेकंड रो है उल्टी सिलाई। ये सारी की सारी सिलाई हम उल्टी ही बुनेंगे। इसमें जितनी सिलाइयाँ होंगी पैटर्न में वो सारी की सारी उल्टी ही पड़ेंगी। ये बहुत ही ज़्यादा इजी पैटर्न है। नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन की third row. Third row same वही पैटर्न रिपीट करेंगे थर्ड रो पे, लेकिन यहाँ पे स्टार्टिंग में पहले हमने एक फंदा सीधा बुना था, यहाँ पे एक और दो, दो फंदे सीधे लिए, फिर धागा घुमाएंगे, जाली डालेंगे और एक फंदा सीधा बुन लिया। फिर वही पैटर्न रिपीट करेंगे, पहले तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, चार बार वही सेम रिपीट करेंगे हम। तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे किया और एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे करा और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे करा, एक, दो और तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे किया, एक, दो और तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिर धागा घुमाया, जाली डाली और दो फंदे सीधे, एक और दो। नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन की फोर्थ रो उल्टी सिलाई, ये सारी की सारी हम उल्टी ही बुनेंगे। नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन की फिफ्थ रो। फिफ्थ रो में फिर से वही किया, पहला फंदा सीधा, एक, दो और तीन। स्टार्टिंग में तीन फंदे सीधे ले लिए, फिर धागा घुमाया, जाली डाली और ये फंदा सीधा बुन लिया। फिर से वही पैटर्न हम यहाँ पे रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, चार बार वही रिपीट करेंगे। एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे करा और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन, धागा पीछे किया और एक फंदा सीधा, फिर धागा आगे किया और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन, फिर धागा पीछे किया और ये फंदा सीधा, फिर धागा आगे घुमाया, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और तीन, धागा पीछे किया और ये फंदा सीधा। अब यहाँ पे फिर धागा घुमाया, जाली डाली और लास्ट वाले तीन फंदे सीधे, एक, दो और तीन। नेक्स्ट है हमारे पैटर्न की सिक्स रो उल्टी सिलाई, ये सारी की सारी हम उल्टी ही बुनाई करेंगे। नेक्स्ट है सेवन्थ रो। सेवन्थ रो में क्या करेंगे, पहला फंदा सीधा एस स्टिच, उसके आगे एक, दो और तीन। यहाँ पे हमारे टोटल चार फंदे सीधे हो गए, एक एस स्टिच और तीन वैसे स्टिचेस। फिर यहाँ पे जाली डालेंगे, धागा घुमाया और ये एक फंदा सीधा, जाली डाली। अब इसके आगे हम क्या करेंगे, धागा घुमाया, ये जो हमारे पास तीन फंदे उल्टे थे, यहाँ पे पहले दो फंदे उल्टों का हम एक करेंगे, इन दोनों को ऐसे एक बार बुन लिया और एक फंदा फिर उल्टा। फिर धागा पीछे किया और ये वाला फंदा सीधा। फिर धागा को आगे किया, फिर ये वाले दो फंदे जो उल्टे हैं, इन दोनों का दो का एक किया, फिर नेक्स्ट वाला उल्टा फंदा बुन लिया। फिर धागा पीछे किया और एक फंदा सीधा। फिर धागा आगे करेंगे, फिर इन दो उल्टे फंदों का हम एक करेंगे। फिर ये उल्टा फंदा बुन लिया, फिर धागा पीछे किया और ये वाला फंदा सीधा। फिर धागा आगे किया और ये दो उल्टे फंदों का फिर से हमने एक कर दिया। फिर इसे ऐसे बुन लिया उल्टे फंदे को, फिर धागा पीछे किया और एक फंदा सीधा। फिर यहाँ पे जाली डलेगी, धागा घुमाया, जाली डाली और लास्ट में चार फंदे हैं, उन्हें हमने सीधा बुन लिया। ये भी सारा पैटर्न ऐसे ही रिपीट होगा। लास्ट स्टिच को छोड़ के पहले चार फंदे हमने सीधे बुन लिए, टोटल पाँच हो गए यहाँ पे, जाली डाली और एक स्टिच को सीधा बुन लिया। फिर यहाँ पे हमारे पास तीन फंदे उल्टे थे, हमने तीन में पहले स्टार्टिंग वाले दो का एक कर लिया और नेक्स्ट वाला फंदा उल्टा बुन लिया, फिर सीधा, यही पैटर्न फिर रिपीट हो गया। नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन की एट्थ रो उल्टी सिलाई, ये सारी की सारी हम उल्टी ही डालेंगे। नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन की नाइन्थ रो। नाइन्थ रो में क्या करेंगे, पहले पाँच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और पाँच। फिर धागा घुमाया, जाली डाली और ये वाला फंदा भी सीधा बुन लिया। अब यहाँ पे हमारे पास दो उल्टे फंदे हैं, एक सीधा फंदा। अब ये दो उल्टे फंदों का हम दो का एक बनाएँगे। इन्हें ऐसे बुन लिया, दो का एक कर लिया। फिर धागा पीछे किया और ये वाला फंदा ऐसे सीधा बुन लिया। यही रिपीट करते जाएँगे हम। फिर धागा आगे किया, ये जो दो उल्टे फंदे हैं इन्हें फिर हम दो का एक करेंगे। फिर धागा घुमाया और ये फंदा सीधा बुन लिया। फिर से ऐसे किया, धागा आगे किया, दो का एक, धागा पीछे किया, ये फंदा सीधा बुन लिया। फिर धागा आगे किया, दो उल्टे फंदों का हम दो का एक करेंगे। ऐसे धागा पीछे किया और ये फंदा हमने सीधा बुन लिया। फिर यहाँ पे अब जाली डलेगी, धागा घुमाया, जाली डाली और लास्ट में हमारे पास पाँच फंदे बचते हैं, उन्हें हमने सीधा बुन लिया। यही पैटर्न ऐसे ही आगे रिपीट होता जाएगा। नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन की टेंथ रो उल्टी सिलाई, ये सारी की सारी हम उल्टी ही डालेंगे।
नेक्स्ट है हमारे डिज़ाइन की इलेवेंथ रो, सीधी सिलाई। इसमें हम क्या करेंगे, पहले स्टार्टिंग में छः फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। मतलब ये हमारा एस स्टिच था, इसे डाल के छः हुए एस स्टिच और पाँच फंदे ये वाले। फिर धागा घुमाया, जाली डाली और ये फंदा सीधा बुन लिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये एक उल्टा फंदा और ये एक सीधा फंदा, इसे हम ऐसे करके इस सिलाई पे उतार लेंगे। ये वाला जो उल्टा फंदा था इसे हमने ऐसे सीधा बुन लिया। ये जो दो फंदे सिलाई पे उतारे थे इसका ऐसे कर दिया। फिर आगे वाला जो सीधा फंदा है उसे हमने ऐसे बुन लिया। फिर हम क्या करेंगे, ये एक सीधा फंदा और ये उल्टा फंदा ऐसे अपने सिलाई पे उतार लिया। ये वाला जो फंदा था इसे हमने सीधा बुन लिया और इन दो फंदों को उसके ऊपर से हम पास ऑन कर देंगे, ऐसे कर दिया। नेक्स्ट वाला फंदा हमने सीधा बुन लिया, ये कुछ ऐसे बन जाएगा। फिर धागा घुमाया, जाली डाली और लास्ट में हमारे पास छह फंदे बचते हैं, उन्हें हमने सीधा बुन लिया। लास्ट है हमारे डिजाइन की लास्ट रो, ट्वेल्थ रो। उल्टी सिलाई, ये सारी की सारी हम उल्टी ही बुनेंगे। ये कुछ ऐसे बन गया। ये है हमारा design eighth row, sorry twelfth row का। इसके आगे फिर से वही ट्वेल्थ रो रिपीट होंगी तो हमें ये वाला खूबसूरत सा डिज़ाइन मिल जाएगा ऐसे करके। ये एक चीज़ बनी है ऐसे वाली, फिर ये ट्वेल्व ट्वेल्व रो करके ये पूरे का पूरा डिज़ाइन बनता जाएगा। I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो। प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और bell icon को दबाइएगा। Thank you.